नमस्कार, उत्तराखंड समाचार में आपका स्वागत है। मैं प्रियम शंकर झा। सबसे पहले मुख्य समाचार। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों में जुटी सरकार, निवेशकों से चर्चा के लिए दुबई पहुँचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। दुबई और अबू धाबी में निवेशकों के साथ होगी चर्चा। हल्द्वानी के गौलापार में दृष्टिबाधित बच्ची से यौन शोषण के मामले में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सख्त। अपर मुख्य सचिव ने जिलाधिकारियों और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षकों को दिए प्रदेश भर में निरीक्षण के निर्देश। एक माह में मांगी आख्या। पहाड़ से मैदान तक जमकर हुई बारिश, चारों धामों में बर्फबारी के बाद निचले इलाकों में बढ़ी ठंड, धान और गन्ने की फसल को पहुँचा नुकसान। और उत्तराखंड में सेब उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने जारी की नई सेब नीति। सेब का उत्पादन बढ़ाने पर सरकार का फोकस, किसानों की आमदनी में होगी बढ़ोतरी। अब समाचार विस्तार से। प्रदेश सरकार दिसंबर माह में प्रस्तावित ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों में जुटी है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी खुद इसकी कमान संभाले हुए हैं। इसके तहत आज मुख्यमंत्री दुबई पहुँच गए हैं। वहाँ एयरपोर्ट पर उनका प्रवासी उत्तराखंडियों ने स्वागत किया। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी 17 और 18 अक्टूबर को दुबई और अबू धाबी में पर्यटन और सेवा क्षेत्र के बड़े निवेशकों के साथ बैठक कर उत्तराखंड में निवेश के लिए प्रदेश सरकार की प्रोत्साहन नीतियों और निवेश संभावनाओं पर चर्चा करेंगे। वहीं मुख्यमंत्री के दौरे को लेकर कैबिनेट मंत्री सुबोध उनियाल ने कहा कि दुबई दौरे से उत्तराखंड को निवेश को लेकर काफी उम्मीदें हैं। उन्होंने कहा कि लगभग तीस हजार करोड़ से ज्यादा के निवेश के प्रस्ताव मिल सकते हैं। उन्होंने कहा कि दुबई और सिंगापुर वैसे भी विश्व प्रसिद्ध ट्रेड हब के रूप में विकसित हुए हैं, ऐसे में वहाँ से अच्छे निवेश की उम्मीद है।
जिस तरह से इंग्लैंड गए थे मुख्यमंत्री तो वहाँ से निवेश लेके आए तो दुबई में तो आज सिंगापुर और दुबई तो दुनिया की ट्रेड सिटी के रूप में एक बहुत बड़ी तरह से स्टेब्लिश हो चुकी है और एक इनका स्थान है। तो दुबई तो मैं समझता हूँ निश्चित रूप से काफी अच्छी संख्या में निवेश आने की संभावना है।
हल्द्वानी के गौलापार में दृष्टिबाधित बच्ची से यौन शोषण के मामले का मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने गंभीरतापूर्वक संज्ञान लेते हुए प्रदेश में संचालित आवासीय शैक्षणिक संस्थाओं के सघन निरीक्षण के निर्देश दिए हैं। इसको देखते हुए अपर मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने सभी जिलाधिकारियों और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षकों को कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। दृष्टिबाधित बच्ची के यौन शोषण के आरोप में पुलिस ने national association for the blind Nawar Kheda Gaulapar के महासचिव और संचालक श्याम धानक को गिरफ्तार किया था।
अपर मुख्य सचिव राधा रतूड़ी ने जिलाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि संबंधित विभाग और पुलिस के साथ संयुक्त टीम बनाकर आवासीय शैक्षणिक संस्थाओं में जागरूकता अभियान चलाया जाए। उन्होंने कहा कि यदि किसी बच्चे के साथ यौन शोषण अथवा दुर्व्यवहार का कोई प्रकरण संज्ञान में आता है तो तत्काल कड़ी कानूनी कार्रवाई की जाए। उन्होंने एक माह के भीतर आख्या शासन को उपलब्ध कराने के भी निर्देश दिए। मौसम विभाग का पूर्वानुमान सही साबित हुआ। प्रदेश भर में पहाड़ से लेकर मैदान तक जमकर बारिश हुई। वहीं गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्रीनाथ और केदारनाथ धाम समेत आसपास के ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी हुई है। साथ ही पिथौरागढ़ के अधिक ऊंचाई वाले इलाकों में भी बर्फबारी से निचले इलाकों में ठंड बढ़ गई है। मौसम विज्ञान केंद्र ने पर्वतीय जिलों में बारिश का ऑरेंज और मैदानी इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार 17 अक्टूबर को भी उधम सिंह नगर और हरिद्वार जिलों को छोड़कर अन्य सभी जिलों में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बारिश और आंधी से किसानों को नुकसान हुआ है। किसानों का कहना है कि आंधी चलने से गन्ने की फसल को नुकसान हुआ है। साथ ही धान की फसल खेत में पककर तैयार है। इस बीच बारिश और तेज हवाओं के चलते फसलों पर संकट आ गया। गंगोत्री धाम और यमुनोत्री धाम में सीजन की पहली बर्फबारी हुई। धामों में ठंड बढ़ने के बाद यात्रियों की सुविधा के लिए अलाव की व्यवस्था की गई है। चमोली जिले में बद्रीनाथ, हेमकुंड, रूपकुंड, रुद्रनाथ समेत अन्य ऊंची पहाड़ियों पर बर्फबारी हुई है। अल्मोड़ा में गरज के साथ भारी बारिश हुई। बागेश्वर और नैनीताल जिले में भी बारिश हुई है, जिसके चलते तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई। वहीं बारिश से किसानों को नुकसान उठाना पड़ा। उधम सिंह नगर जिले में तेज हवाओं के साथ हुई बारिश से किसानों की खड़ी फसल के साथ ही कटी हुई धान की फसल को नुकसान पहुँचा है। किसानों ने मौसम को देखते हुए सरकार से धान खरीद के लिए निर्धारित नमी के मानक में राहत देने का आग्रह किया है। जिला प्रशासन ने बारिश को देखते हुए खरीद केंद्रों पर आए धान की मानक के अनुसार अविलंब तुलाई के निर्देश दिए हैं। उधम सिंह नगर जिले में एक लाख सैंतीस हजार हेक्टेयर भूमि है, जिसमें एक लाख आठ हजार हेक्टेयर पर वर्तमान में धान की फसल है। बारिश और तेज हवाओं के कारण खड़ी फसल गिर गई, जबकि कटा हुआ धान भींग गया है। काश्तकार गुरप्रीत सिंह का कहना है कि इस बेमौसम बारिश से खेतों में धान की फसल गिर गई है, जिससे लगभग 20 फीसदी नुकसान हुआ है। उन्होंने कहा कि खेतों में खड़ी फसल से ज्यादा कटी हुई फसल को नुकसान पहुँचा है।
बारिश का आप देख रहे हो, ये पूरी अपना जो भी अब नुकसान हुआ है, काफ़ी नुकसान हुआ है किसानों को। खेत में जो फसल खड़ी है उसको भी भारी नुकसान हुआ है। जो फसल कट के आई हुई है उसका उससे ज़्यादा नुकसान हुआ है। ये पूरी फसल जिनका मौचर अठारह पॉइंट पाँच है वो अभी तक नहीं तुली, जिसकी वजह से नीचे पानी उसके चला गया, धान के नीचे पानी चला गया। काफ़ी नुकसान हुआ है हमारा उससे। पहले ही पैदावार बहुत कम हुई है।
जिलाधिकारी उदयराज सिंह ने कहा कि बारिश के कारण फसलों को जो भी नुकसान हुआ है उसका आकलन करने के लिए अधिकारी को निर्देश दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि धान की जो फसल गीली हुई है उसकी खरीद मौसम साफ होने के बाद सुखाने के बाद की जाएगी।
सुबह से जो मौसम की स्थिति रही उसको देखते हुए आ, सारे जो संबंधित विभाग हैं, एजेंसीज हैं, उनको ये कहा गया था कि अधिकतम मैक्सिमम धान की खरीद कर लें जो खुले में पड़ा हुआ है। और मंडी समितियों को भी ये निर्देश दिया गया था कि धान जो खुले में है उनको अपने शेड के भीतर लोगों को कह दें कि रख लें अभी। आ, कोशिश यही है कि अधिकतम धान खरीद हो जाए। अगर कहीं थोड़ा बहुत धान भीगा है तो उसको देखेंगे सुरक्षित रख के अगले दो एक दिन में मौसम जैसे ही ठीक होगा उसको फिर से सुखा करके और तौल करा कराई जाएगी।
उत्तराखंड में सेब उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए नई नीति जारी कर दी गई है। इस अवधि में सेब का सालाना टर्नओवर 200 करोड़ से बढ़ाकर 2000 करोड़ रुपए प्रतिवर्ष करने का लक्ष्य रखा गया है। नीति में बागान स्थापना के लिए 60 प्रतिशत सब्सिडी का प्रावधान भी किया गया है। राज्य में सेब का क्षेत्रफल लगभग छब्बीस हजार हेक्टेयर और उत्पादन बासठ हजार मीट्रिक टन है। कैबिनेट की मंजूरी के बाद शासन ने नई सेब नीति जारी कर दी है। इसके क्रियान्वयन के लिए राज्य और जिला स्तरीय क्रियान्वयन एवं अनुश्रवण समिति और राज्य स्तरीय प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट समेत जिला स्तरीय तीन समितियाँ गठित की गई हैं। ये सभी राज्य में सेब उत्पादन को बढ़ावा देने के साथ ही विपणन पर भी ध्यान केंद्रित करेंगी।
बिल्कुल मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दो हज़ार हम तो उससे भी आगे जाएँगे। जिस प्रकार से आज लोग इस ओर आ रहे हैं और जिस प्रकार से हाई डेंसिटी का जो हम सेब लगा रहे हैं, पहले सेब पाँच साल में फल देता था, छः साल में फल देता था, आज पौने दो साल में फल आ जाता है और इसलिए लोग आज इसकी ओर आ रहे हैं। अभी जब मैं दौरे पर रामगढ़ गया था, वहाँ पर ये स्थिति हो गई कि जो सेब उत्पादकों ने सेब उगाया उसको मार्केट को उठाने वाले नहीं मिले। जब मैंने मंडी के एमडी से बात की, अपने डायरेक्टर को और भेजा, उसने कहा कि साहब पिछले वर्ष इस समय तक दस हज़ार टन सेब आया था और इस बार पंद्रह हज़ार टन सेब यहाँ पहुँच चुका है और आठ नौ हज़ार के पास बाकी है।
कृषि मंत्री गणेश जोशी ने पंतनगर स्थित गांधी सभागार में आयोजित चार दिवसीय अखिल भारतीय किसान मेला एवं कृषि उद्योग प्रदर्शनी का समापन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि देश में कृषि का अहम योगदान है। उन्होंने कहा कि पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय में कृषकों की आय वृद्धि के प्रमुख घटकों पर निरंतर शोध और प्रसार कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। उन्होंने भरोसा जताते हुए कहा कि इन शोध के परिणाम कृषकों के लिए लाभकारी होंगे। कृषि मंत्री ने कहा कि किसान मेले किसानों के लिए बहुत उपयोगी हैं। किसान मेला एक ऐसा मंच होता है जहां किसान और कृषि से संबंधित उद्यमी एक ही स्थान पर अपनी कृषि संबंधी सभी जानकारी प्राप्त करते हैं। उन्होंने आशा व्यक्त करते हुए कहा कि भविष्य में विश्वविद्यालय उत्तराखंड राज्य को एक कृषि संपन्न राज्य बनाने में अपनी कारगर भूमिका निभाता रहेगा।
उन्होंने कहा कि किसानों के कल्याण और उनकी आजीविका दोगुनी करने की दिशा में राज्य सरकार निरंतर अग्रसर है।
आज एक सौ चौदहवां किसान मेला यहाँ पर आयोजित किया गया, जिसमें साढ़े चार सौ से अधिक स्टॉल लगे थे। स्वयं सहायता समूह यहाँ पर थे, कई एफ यहाँ पर थे, कई फर्में यहाँ पर थी। और जैसा कि मुझे बताया कि एक करोड़ अड़तालीस लाख रुपए की बिक्री यहाँ पर हुई है। ये इस बात का संकेत है कि लोगों का इस मेले के प्रति उत्साह है और इस प्रकार के आयोजन के माध्यम से चाहे हमारे किसान हो, चाहे हमारे एफ पी हो, चाहे हमारे स्वयं सहायता समूह हो, उनको भी ज्ञान की वृद्धि होती है।
राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी के स्थापना दिवस पर राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के शहीद सहायक कमांडर हरीश सिंह नेगी को याद करते हुए उनके परिजनों को हर साल आर्थिक सहायता प्रदान की जाती है। 6 जुलाई 1990 को पंजाब के तरनतारन जिले के बरनाला और पुनिया गाँव में आतंकी हमले हुए। आतंकवादियों का मुकाबला करते हुए राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के सहायक कमांडर हरीश सिंह नेगी शहीद हो गए थे। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के स्थापना दिवस पर एनएसजी के अधिकारी योगेश पंत ने शहीद हरीश सिंह नेगी के घर पहुंचकर नेगी के परिजनों को सम्मानित किया और आर्थिक सहायता भी प्रदान की।
1990 के दशक में पंजाब राज्य में आतंकवादी गतिविधियाँ काफ़ी सक्रिय थी, जिससे निपटने के लिए उस समय सुरक्षा बलों द्वारा बहुत से अभियान चलाए गए। इसी क्रम में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड द्वारा दिनांक 6 जुलाई 1990 के दिन तकरीबन एक तीस पर पंजाब के तरन तारण जिले में एक अम्बुश पार्टी लगाई गई। इसका नेतृत्व उस समय समूह के सहायक कमांडर एच एस नेगी साहब कर रहे थे। एनएसजी हर साल अपने राइजिंग डे के उपलक्ष्य में एच एस नेगी साहब के परिजनों और उनके आश्रितों को सम्मानित करती है। इसी उपलक्ष्य में आज हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं।
शहीद हरीश सिंह नेगी के परिजन बैजंती देवी ने कहा कि इस शहादत के बाद एनएसजी हमारा परिवार हो गया है। एनएसजी के जवान हमारे परिवार के सदस्यों की तरह हमारे घर आते हैं और हमें भी लगता है कि हमारे परिवार के सदस्य घर पहुँचे हैं। सेना हमारा मान बढ़ाने के साथ साथ हमें आर्थिक मदद भी करती है।
हमारे परिवार के जो श्रेष्ठ सदस्य थे, वे एनएसजी में ऑन डिपुटेशन कार्यरत थे और उस समय 1990 में तरन तारन में जो युद्ध चल रहा था, उसमें वे वीर गति को प्राप्त हुए और तब से एनएसजी परिवार हमको हमेशा याद करते हैं। इसमें वो हमें अपनी तरफ से सहृदय हमारी आ, कुछ आर्थिक सहायता भी देते हैं और समय समय पर हमको याद करते हैं। मैं आभारी हूँ एनएसजी परिवार को परिवार की के लिए कि जो हमेशा हमको याद करते हैं और हमें सहयोग के रूप में हमेशा खड़े हैं।
शहीद सम्मान कार्यक्रम में मौजूद नगरपालिका परिषद पौड़ी की सभासद यशोदा नेगी ने कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड हर साल शहीद के घर पहुंचकर अपने देश के लिए अपने प्राणों का उत्सर्ग करने वाले शहीद का स्मरण करने के साथ ही उनको आर्थिक सहायता भी प्रदान करते हैं। इससे पता चलता है कि शहादत कभी बेकार नहीं जाती।
क्योंकि हर साल यहाँ पर आके और इस परिवार को सम्मानित करते हैं और आज दादी के सामने जब मैं बैठी थी, दादी कह रही थी कि मुझे लग रहा है कि मेरा बेटा ही घर वापस आ रखा है तो बहुत बड़ी बात है। बहुत बहुत धन्यवाद एन एस जी का मैं करती हूँ कि हमेशा जो है वो हरीश जी हमारे बीच में हैं, दादी के मन में हैं और दादी के साथ हैं, उनके परिवार के साथ हैं।
खेल मंत्री रेखा आर्य ने टिहरी ज़िले की कुंजापुरी में आयोजित सैंतालीसवें सिद्धपीठ श्री कुंजापुरी पर्यटन एवं विकास मेले के दूसरे दिन खेल प्रतियोगिताओं का शुभारंभ किया। इस मौके पर वन मंत्री सुबोध उनियाल भी मौजूद रहे। खेल मंत्री रेखा आर्य ने कहा कि आज के समय में पढ़ाई के साथ साथ खेलों में भी बढ़ चढ़कर भाग लेने से युवा अपना भविष्य सुरक्षित कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा खेलों को बढ़ावा देने के लिए न्याय पंचायत स्तर पर पंद्रह सौ रुपये छात्रवृत्ति दे रही है। मेले का उद्देश्य खेल और संस्कृति प्रतिभाओं को उभारना है। प्रदेश के समाचारों में बस इतना ही। चलते चलते मुख्य समाचार एक बार फिर। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की तैयारियों में जुटी सरकार, निवेशकों से चर्चा के लिए दुबई पहुँचे मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी। दुबई और अबू धाबी में निवेशकों के साथ होगी चर्चा। हल्द्वानी के गौलापार में दृष्टिबाधित बच्ची से यौन शोषण के मामले में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी सख्त। अपर मुख्य सचिव ने जिलाधिकारियों और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षकों को दिए प्रदेश भर में निरीक्षण के निर्देश, एक माह में मांगी आख्या। पहाड़ से मैदान तक जमकर हुई बारिश, चारों धामों में बर्फबारी के बाद निचले इलाकों में बढ़ी ठंड, धान और गन्ने की फ़सल को पहुँचा नुकसान। और उत्तराखंड में सेब उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने जारी की नई सेब नीति। सेब का उत्पादन बढ़ाने पर सरकार का फोकस, किसानों की आमदनी में होगी बढ़ोतरी। प्रदेश से जुड़े अपडेट्स के लिए आप हमसे सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारा ट्विटर हैंडल है D D news underscore Dehradun, हमारा फेसबुक पेज है DD NEWS UTTARAKHAND और हमारा YouTube channel DD news Uttarakhand को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। नमस्कार।